नमस्कार मैं विश्वनात नायव अब हम खड़े हैं काला घोडा में जो मुंबाई का एक बहुती पॉपिलर शॉपिंग डिस्टिक्ट है और मेरे पीछे है रिदम हाउस स्टोर जो एक काफी पॉपिलर म्यूजिक स्टोर हुआ करता था कुछ साल पहले लेकिन तब से उस द खरीदने वाले हैं वो कंपनी का नाम है भाने रीटेल जिसके ओनर्ज हैं आनंद हुजा और सोनम कपूर और वो 53 करोड रुपीज के प्राइस टैक पे ये स्टोर खरीदेंगे और साथ ही साथ में करीबन 12,000 स्क्वेर फीट ओफिस पेस जो कुरला में बेस हैं उसे भी खर को और उस जो ओफिस पेस है कुरला में उसको भी ओन करती है फाइस्टार डामें इंटरनाशनल उसकी एक सबसिडिरी है कंपनी रिदम हाउस प्राइबिट लिमिटेड जो इन सारे रियल एसेट आसेट को ओन करती है आफ्टर दर निरव मोदी स्कैंडल जब बाहर आया था जहां पर काफी सारे बैंकों को बहुत बड़ नुकसान को जेलना पड़ा था उसके बाद जो एनफोर्स्मेंट डिरेक्टरेट ने सारे के सारे रियल एसेट आसेट को अटाच कर लिया था अपने केस के अंडर उसके बाद उसे ऑक्षन पे लगाया गया था और इसी अब जाके वो assets खरीदने वाला है 53 करोड का जो नमबर है उसमें से करीबन 19 करोड 19 करोड जो है वो long term loan को settle करने में use किया जाएगा और जो बाकी के पैसे हैं वो बैंकों के पास चले जाएंगे बैंक ने भी conditional basis पे ये पैसा accept करने की मंजूरी दी है क्योंकि investigation निरवोधी केस में अभी भी जारी है और उस investigation की जो outcome होगी उसके हिसाब से decide किया जाएगा कि क्या वो पैसे banks के पास रहेंगे या government उस पैसे को attach करके अपने अंडर ले लेगी तो आगे जाके ये हमें देखना पड़ेगा कि वो पैसा किस तरह से use होता है जहां तक sources ने हमें बताया है जो भाने retail है वो यहां पे एक नया retail store खोलने वाले हैं काला घोडा district of course बहुत ही popular shopping district है यहां पे बहुत सारे restaurants हैं और बहुत सारे designer stores भी हैं तो इसलिए location wise ये बहु थाले वहां ये खाले हैं ये लड़ रोड़ा खूड़ा श्यारा भाला?